Pakistan देश भी अजब का कॉमेडी शो है। एक खबर जो मैं आपको बताने वाला हूं, इसे सुनकर आप हंसेंगे और बहुत हंसेंगे। सच ये कि हमने आपको एक खबर दी थी 26 फरवरी को कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स इंडिया का फ्लैग लेकर अपनी सिक्योरिटी के लिए फ्लैग अपनी गाड़ी के आगे लगाकर यूक्रेन से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। और यह खबर अभी पिछले एक दो दिन में ही <clears throat> पिछले एक दो दिन में ही रेस्ट ऑफ मीडिया में आई। हमने आपको सबसे पहले एक खबर दी थी, उसमें ही आगे अब फर्दर एडवांस्ड खबर ये है कि Pakistan ने अपनी जितने भी मिशन अब्रॉड हैं उनसे बोला कि कुछ कुछ अपने फंड्स निकालो, यूक्रेन से स्टूडेंट्स हमें बाहर निकालने, फंड्स निकाल के हमें गवर्नमेंट को दे दो ताकि हम स्टूडेंट्स वहां से बाहर ले आए, हमें एयरक्राफ्ट भेजना है, बच्चों के ठहरने का कुछ अरेंजमेंट कराना है, ये सब। अल्जीरिया में जो Pakistan की एम्बेसी है उसने एक ट्वीट किया। ट्वीट ये किया कि भाई embassies order to divert funds, मतलब उन, उनका हिंदी में लबोलुबाब, मैं अभी अंग्रेजी में बताऊंगा, हिंदी में लबोलुबाब ये था कि आप हमें फंड्स देने के लिए बोल रहे हो, हमारे पास सैलरी देने के लिए पैसे नहीं है, जब हमारे बच्चे इंडिया का फ्लैग लगा के यूक्रेन से निकल रहे हैं तो पैसे भी इंडिया से ही ले लो। ये अल्जीरिया के एम्बेसी ने ट्वीट किया। एग्जैक्ट वर्ड्स जो ट्वीट किए थे मैं आपको ये दिखा भी रहा हूं। ये था embassies order to divert funds to Ukraine for evacuating Pakistani nationals. Should we also start asking funds from India as Pakistan nationals are using Indian flags to flee from Ukraine? ये पहली बार नहीं हुई, पहले भी पाकिस्तानी एम्बेसीज ने सोशल मीडिया पे जाके Pakistan के बारे में बहुत कुछ लिखा है और बाद में बोल दिया गया कि वो उनका मीडिया, उन, उनका जो सोशल मीडिया था ट्विटर या इंस्टाग्राम, ये हैक हो गए। इससे पहले भी हुआ और इस बार भी Pakistan ने यही बोला कि उनका ट्विटर हैंडल हैक हो गया था इसलिए डाल दिया गया, उसको डिलीट कर दिया गया। असलियत ये कि फोन गया होगा, ये क्या लिख रहे हो, हमारी बेइज्जती कर रहे हो, तो डिलीट करवा दिया होगा, कोई हैक नहीं हुआ। एम्बेसीज, इसी एम्बेसी ने लिखा कि भाई अल्जीरिया, ये, ये लिखा कि embassies order to divert funds from Ukraine, ये, ये हम लोगों के पास अपनी सैलरी के लिए, अपने खाने पीने के लिए पैसा नहीं है, कहां से दें। साथ में उन्होंने ये भी बोला कि भाई नेशनल्स को अभी तक एक भी नेश-, पाकिस-, पाकिस्तानी नेशनल को इवैक्यूएट नहीं किया गया है। अगर इवैक्यूएट नहीं किया गया है तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट कर क्या रही है। और दूसरी चीज़, ये भी उन्होंने एक, एक क्लिप भी डाला, पाकिस्तानी न्यूज़ चैनल का एक क्लिप डाला जिसमें पाकिस्तानी स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि उन्हें पाकिस्तानी एम्बेसी ने एक बस में बैठाया और बोला Pakistan जिंदाबाद के नारे लगाओ, और नारे लगाने का वीडियो उन्होंने लिया और उसके बाद बोला उतरो, सबको उतार दिया और वो सारे के सारे बच्चे पैदल चल के पोलैंड के बॉर्डर तक पहुंचे। ये पाकिस्तानी, पाकिस्तानी एक न्यूज़ चैनल का वीडियो Pakistan की एम्बेसी अल्जीरिया में उसने ट्वीट किया।
ये क्यों किया गया? ये इसलिए किया गया कि मैंने अपनी खबर में 26 तारीख को, वो इसी चैनल में आपको मिलेगी, उसमें ये बताया था कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स ने भारत माता की जय बोला था क्योंकि उनकी जान बच रही थी। नहीं यार, Pakistan जिंदाबाद से तो जान नहीं बचती है, Pakistan का झंडा तो जान नहीं बचा पा रहा था, तो जो उसकी जान बचा रहा है उसके लिए तो सबसे ऊपर वही है। भले ही वो Pakistan पहुंच के पलट जाएं और बोले कि हमने तो Pakistan फ्लैग यूज किया, वो ये भी बोल सकते हैं हमने तो मार्स का फ्लैग यूज किया। फैक्ट क्या रहेगा? फैक्ट यही रहेगा ना कि वो उस समय भारत माता की जय बोल करके और इंडिया का फ्लैग यूज करके आए। कोई इमरान खान को, इमरान खान जा करके वहां पे चाय वाय पी के आए, तीन घंटे मीटिंग करके आए, कुछ तो हुआ नहीं। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने एक फोन कॉल पे ये गेम खेल दिया। जब प्राइम मिनिस्टर मोदी एक फोन कॉल पे कर सकते थे, इमरान खान वहां खड़े थे, पुतिन के साथ गले मिल रहे थे, वो ये काम करा सकते थे। क्यों? ये तो ये तो गेहूं खरीदने गए थे ना, इनके लिए गेहूं खरीदना भाई पूरी कंट्री भूखा मर जाए उससे अच्छा 600 स्टूडेंट मरे क्या फर्क पड़ता है, दो ढाई हजार लोग मर जाए क्या फर्क पड़ता है।
ये पूरी बात है। उन्होंने कहा कि यार आप लोग कह रहे हैं कि फंड्स इकट्ठे करें कि आ, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो वहाँ से उनको निकाला जाए, लेकिन फंड्स किस फंड कौन से फंड्स की आप बात कर रहे हैं, हमारे पास तो सैलरीज के पैसे नहीं हैं। इससे पहले आज से तकरीबन तीन या चार माह पहले इसी तरह का एक और वाक़या हुआ था। <clears throat> एम्बेसी Pakistan की मुझे एग्जैक्टली अब याद नहीं है कंट्री, लेकिन उसी पे भी मेरी वीडियो मौजूद है। और वहाँ पे भी ये चीज़ हुई कि लास्ट थ्री मंथ से हमने अपने जो स्टाफ मेंबर्स हैं उनको सैलरीज नहीं दी और हमारे पास बच्चों के स्कूल की जो फीसेस हैं वो हमने अदा नहीं की। अब ये वाला वाक़या होना यकीनन अफसोसनाक है। ये वाली चीज़ काफ़ी अफसोसनाक इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मेरा ख्याल नहीं होना चाहिए था इस तरीके से, लेकिन हुआ और ये ट्वीट आई। अब एंड में जाके <clears throat> उन्होंने लिखा कि पाकिस्तानी स्टूडेंट जो है वो हिंदुस्तान का फ्लैग यूज़ करते हैं कि यार वो आ, उनको प्रोटेक्शन मिले आ, क्योंकि रशिया और हिंदुस्तान के बीच में जो ताल्लुकात हैं वो, और फिर व्लादिमीर पुतिन और नरेंद्र मोदी जी के बीच में जो बातचीत हुई थी कुछ दिन पहले, तो उसके बाद भी लोग कह रहे हैं कि शायद हमें थोड़ा सा ज़्यादा सेफ पैसेज जो है वो मिल रहा है। स्टूडेंट ने कहा कि हमें बस में बिठाया गया और Pakistan जिंदाबाद के नारे लगवाए गए, उसके बाद हमें बस से वापस उतार दिया गया। मेरे ख्याल में I don't know कि यार ये अगर एम्बेसी के ये लोग ये कर रहे हैं तो ये करना क्या चाहते हैं। या तो ये है, फिर हम लोग कहते हैं गिले करते हैं कि यार ये जो हमारे दुश्मन ममालिक हैं वो इस तरह की चीज़ें कर रहे होते हैं, हमारे ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडास करते हैं, हमारे ख़िलाफ़ साजिशें करते हैं। ये सारी चीज़ें हम इस पे अक्सर बात होती है, लेकिन जब ये वाली चीज़ें जो हमारे अपने स्टूडेंट्स वहाँ पे ये बात कर रहे हैं कि हमारे साथ ये हुआ, तो इसका जवाब मेरा ख्याल है किसी के पास नहीं है।